हेलो दोस्तों विल्कम टू एथरिक एडमी मैं आनंद गुमार आपके सामने रिजिनिंग का एक फिर से बहुत अच्छा टॉपी लेकर के उपस्तित हूं जैसे कि दोस्तों हम पढ़ रहे थे पासा जी हैं दोस्तों हम डाइस पढ़ रहे थे और डाइस का यह हमारा पार्ट नहीं देखा है तो आप जाकर के हमारी प्लेलिस्त में यह इस लिंक서 देंगे तो वहां से आप जा करके उस वीडियू को जरूर देंगे क्योंकि दोस्तों हमारा जो होता है क्योंकि बेसिक चीजे दोस्तों हमारा पूरा लेसन उसी पे डिपेंटर करता है इसलिए आप हर चैप्टर को अगर पढ़ते हैं तो उसका पहला पार्ट तो आपको देखना ही पड़ेगा तभी चीजे क्लियर होगी तो यह पासा का पहला पार्ट आप जरूर देखे जो मानक पांसा पर था उस पर आधारित था और तीसरा था खुला फांसा जो आज हम पढ़ेंगे दोस्तों पार्ट टू में हम पढ़ेंगे खुले फांसे में लेकिन उसके पहले हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं तो सबसे पहले दोस्तों देखिए आपके सामने एक प्रस्ण है। इस ताइप कि हम अपने पहले वीडियो में पढ़ चुकiving तो दक पहला कोस्तियन आपके सामने है चार के विपरीत पर कौन सा अंक होगा यह आपके सामने एक पांसा दे दिया जाएगा आपको मैं पहले ही वीडियो में बता चुका हूँ कि पांसा में 6 फलक होते हैं जिसमें हमको एक तरफ से देखने पर केबल उसके 3 फलक दिखते हैं और उसके पीछे 3 फलक छुपे हुए होते हैं तो हमें वह ग्याद करना होता है तो देखिए आपके सामने यह फांसा है अंकों का योग देखना है अगर दो निकट वरती अंकों का योग साथ हो जाता है तो हैं सामने पांसा हो जाता है जी हां दोस्तों एक बार और सुनिएगा जिनके दो निकट वरती दो निकट वरती कहने का मतलब है दोस्तों इन दोनों को एड़ करना है जिसे चार और एक पांच होगा फिर हमको एड़ करना है पांच और एक छे होगा और इन दोनों के एड़ करना है हमको पांच और चार तो कितना हो जाए का ना हो जाएगा तो इनके दो निकटवर्ती फलकों का हमको योग ग्याद करना है अगर इनका योग सात हो जाता है दोस्तों तो वह सा मानपासा कहला जाएगा और अगर सात नहीं होता है तो आप बोलोगे वह मानपासा होने वाला है तो देखिए इसके निकटवरती फलकों का योग कितना हो रहा है तो आप देखेंगे तो 4 और 1 को जोड़ेगे तो 5 हो रहा है 5 और 1 को जोड़ेगे तो 6 हो रहा है 5 और 4 को जोड़ेगे 9 हो रहा है क्या निकटवर्ती फलकों का योग सात हो रहा है बिलकुल नहीं हो रहा है आगे इसको एड़ करिए तो देखे चार और दो चै हो रहा है यहाँ पे फिर इन दोनों को एड़ करिए दो और एक तीन हो रहा है फिर इन दोनों को एड़ करिए चार और एक पांच हो रहा है तो आ मानक पासा मानक पासा होगा अब देखिए हमने बोला था जो मानक पासा होता है उनके विप्रीत अंकों का योग हमेशा कितना होता है साथ होता है तो दोस्तों यहां पे चार के विप्रीत मुचा है तो चार में आप कितना एड करोगे कि साथ होगा तो आप आत्मोत के बता द तो आप देखिए 4 का विपरीत क्या होगा हमेशा 4 का विपरीत 3 होगा क्योंकि इनका योग विपरीत का हमेशा क्या होता है साथ होता है अगर 6 का पूछता तो आप बताते हो हमेशा मानक पांसा में 6 का विपरीत 1 होता है 5 का विपरीत 2 होता है 4 का विपरीत 3 होता है 3 का विप प्रीत चार होता है दो कभी प्रीत पांच होता है और एक कभी प्रीत छे होता है आप देखेंगे कि इनका सब का योग कितना होगा इनका सब का योग साथ होगा आप एड़ कर लेजें का सब का योग साथ होने वाला है तो आप देखोगे हमको सबसे पहले देखना है माना को साम साथ नहीं हैं तो है क्या मानाक-p juicy नहीं होगा याद रखेए ゃब साथ नहीं होगा और उसके बाद दूसरा प्रश्न हम इसे लिए उठाई हैं दोस्तों यहां पर भी पूचा-C. चार के विप्रीत अब अगर आप रटके गए क्या रटके गए कि हमें इसा इनकी फलकूं का योग साथ होता है तो आप देखो कि चार और चार की विप्रीत आप क्या लगा करके चले आते लेकिन यहां पर हमको देखना पड़ेगा सबसे पहले चेक करेंगे मानक पांसा यास देखे चार और पांच नव क्या साथ हुआ नहीं हुआ आंगे देखे पांच और तीन आठ ये भी नहीं हुआ आंगे देखे चार और तीन साथ देखे चार प्लस तीन साथ हो गया हमको राउंड में सभी को दो दो करके देखना है तो सबसे पहले हम क्या देखे सबसे पहल हो गया, साथ हो गया, मतलब जैसे ही इनके दो निकटवर्ती फलकों का योग साथ हो गया, कैसा पासा कहला जाएगा, आप बुलक सर गया है सामान पासा कहला जाएगा, और सामान पासा में जरूरी नहीं है कि चार की विपरीत तीन ही हो चार की विपरीत एक भी हो सकता है दो भी हो सकता है तीन भी हो सकता है पांच भी हो सकता है च्छै भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है क्योंकि यह सामानने पांसा है मानक पांसा में यह तो माननता है माननता है कि हमेशा निकटवर्ती फलकों का योग साथ होगा तब हमको इसको दोस्तों निकालना पड़ेगा और निकालने के लिए हमने क्या बोला था कि सबसे पहले हमको इसमें से एक common अंक देखना पड़ेगा तो इनमें common क्या होगा हमने बोला सर यहां पर common हम 3 लेंगे और जब common 3 लेंगे तो हम क्या करते थे हम लिखेंगे यहां पर 3 फिर इसको clock by direction में घुमा देंगे 3 के बाद क्या है आप बोलोगे सर 4 है 4 के बाद क्या है 5 हमने लिख लिया फिर इसको पांसा को पकड़िया 3 के नीचे क्या जाएगा 3 फिर इसको भी clock wise गुमा यह 3 के बाद क्या आने वाला है एक और एक के बाद क्या आने वाला है दोस्तों एक के बाद क्या आने वाला है 5 यहां पर हमने क्या बोला थे जब दो फलक आपस में कॉमन होंगे तो हमेशा पांसे दो है तो वो विप्रीत अंक यही कहलाएंगी जहां पर दो अंक कॉमन होते हैं और पांसे दो रहते हैं तो हमेशा जो एक अंक यहां पर दिया हुआ है और एक यहां पर दिया होगा यह हमे देख लिजेगा अब चलते हैं आज का जो हमारा में टॉपिक है खुले फांसे पर आधारित प्रश्ण अब देखे पेपर में पूछा है पांसा अभी तक बंद देता था अब पांसे में क्या कर देता है दोस्तों पांसे को खोल देता है और खोलने के बाद पूछ लेता कि प्रितंग क्या होगा तो थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं तो देखिए कैसे थोड़ा से समझेगा आपके सामने एक ऐसा ओपन पांसा दे देता है देखिए कुछ ऐसे पांसा दे देगा यहां पर एक ओपन पांसा दे दिया और यहां पर मालेज लिख दिया है A B C D E और F और इसमें प्रस्ण में पूछ लेगा दोस्तों प्रस्ण में पूछ लेगा E के विप्रीत E के विप्रीत कौन सा अच्छर होगा आप से कुछ लिए दे देगा दोस्तों आपके सामने ओप्सन दे देगा option number A, option number B, option number C, option number D ठीक है यहां पर A B C D लिखते एक दो लिख देते हैं option number 1, 2, 3 और 4 देखे option number 1 में देदेगा आपके सामने A, option number 2 में देदेगा आपके सामने B, option number 3 में देदेगा आपके सामने C और option number 4 में देदेगा आपके सामने D ऐसे प्रशन पूछ लेगा दोस्तों तो आप बताईए कैसे करोगे तो एक चीज आपको याद रखना है हमेशा इसको हम कैसे solve करते हैं तो एक अंक छोड़ के हमेशा जोड़ा बनाते हैं तो देखिए B का होगा D के साथ जोड़ा हमेशा देखिए C का होगा E के साथ जोड़ा और ये बाहर वाले का हमेशा इसके साथ जोड़ा होने वाला है याद रखिए का एक अंक छोड़ के बनाना है B का हमेशा उपर वाले का एक अंक हम को छोड़ देने क्योंकि निकट वरती कभी साथ में नहीं होते ठीक है न? तो आपको याद रखना है हमेशा क्या होगा? C, E के साथ जोड़ा बनेगा, F का A के साथ बाहर बाले का और B का एक अंक छोड़ की, तो क्या देखिए B के निकट F है बिल्कुल नहीं है यहाँ पे देखिए A के निकट F है बिल्कुल नहीं C के निकेट E बिल्कुल नहीं है यह हमेशा पास में कभी नहीं होंगे इसलिए हम A कंक छोड़ करके निकालेंगे अब देखे पेपर में क्या करता है थोड़ा सा इसको चेंज करके A को यहां से मिटा करके बना देगा कन्फ्यूज करने के लिए देखिए A को यहां पे बना देगा और F को ले जाके दोस्तो इनकी सिरीज इदर कहीं भी होती रहेगी आपको टेंसर नहीं लेना है इसको बैठा देगा यहां लिख देगा A कोई दिक्कत नहीं दोस्तो यह पूरी लाइन अगर इनकी चेंज जो तरेगी तो हमेशा फिर भी यह है इसके निकट वरती ही कहलाने वाला है F का यही कहलाएगा, B का D ही कहलाएगा और C का E ही कहलाने वाला है ठीक है? यह चीज आपको याद रखनी है अब उठाते हैं प्रशन तो आपकी सारी चीजे क्लियार हो जाएगी बहुत दिजिए दोस्तों याद रखे कि एक अंग हमको छोण के इनका जोड़ा बनाना है इसमें क्या पूँचा दोस्तों? इसमें पूँचा है E के भी प्रीत तो देखे E के भी प्रीत क्या होगा? एक अंग छोड़ के जाएगे C क्या C आपको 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 सामने सो हो रहा होगा प्रशन क्या दोस्तों देखे प्रशन में दिया है यदि नीचे दी गई आकरति का छायंकित भाग एक घन का आधार है तो फलक एक आपके सम्मुक है तो उसके विप्रीत का रुण होगा? एक के विप्रीत पूछा है दोस्तों देखे प्रशन में प्रशन नंबर एक है हमारा यहाँ पे अंक लिखे हैं दोस्तों तीन चार एक पांच और दो आप से पूँचा दोस्तों एक आपके सम्मुक है तो इसके विप्रीद एक के विप्रीद पूँचा दोस्तों किसके एक के विप्रीद एक के विप्रीद काउन संख होगा तो बिल्कुल आप आख मूत क्या बता सकते हो एक अंखम को छोड़ना है तो एक के विप्रीत क्या होगा ये होगा ठीक है ना और आप बोलो के चार के विप्रीत क्या होगा पांच होगा और तीन के विप्रीत क्या होगा तीन के विप्रीत दो होगा लेकिन प्रस्ण में किसक बहुत इजी है, आप देखिए तो एक बार चलिए, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहा है, तो आप वीडियो को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अपने दोस्तों को सेयर करिए, अब चलते हैं अपने अंगले प्रश्न की को, प्रश्न नमबर 2 सर लगा दीज देखिए, प्रश्न नमबर 2 आपके सामने उपस्थित हो गया होगा, प्रश्न नमबर 2, प्रश्न नमबर 2 में क्या दिया है, यदि नीचे दी गई विवस्था में से एक घन बनाया जाए तो, पांच बिंदुबाले फलक के सामने कितने बिंदुबाला फलक होगा, पांच बिंदू बाले दोस्तों देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का चित्र बना हुआ है बहुत अच्छे तरीके से देखिएगा कि एक कि यह चार है और इसमें बिंदू दिये हैं दोस्तों पहले बाले में यह चार बिंदू है दूसरे बाले में देखिए 6 बिंदू है तीसरे बाले में 1 बिंदू है चौथे बाले में 2 बिंदू है इधर 5 बिंदू है बिंदू के जगे हम अंक भी लिख सकते हैं और यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे कितने बिंदू है यहाँ पे 3 बिंदू है आप से पूछा है दोस्तों पांच बिंदु बाले किसके पांच के विपरीत पांच के विपरीत क्या है तो मैंने क्या बोला था दोस्तों हमको एक अंग छोड़ के बनाना है तो हम क्या बोलेंगे चार के विपरीत तो एक होगा और यहां च्छे के विपरीत क्या होने वाला ह हमें इसा बाहर बालिस होता है तो पांच की विप्रीत क्या होने वाला है आप बोलो कि पांच की विप्रीत तीन होने वाला है क्या option में तीन है जी हां दोस्तों option number और सी स्क्रेक्ट एंसर option number सी और से बहुत दोस्तों देखी बहुत इजी है अगर आपको यह नहीं पढ़े थे तो दिक्कत ओने वाली थे लेकिन अब आप यह question गलत नहीं करने वाले हो अब चलते हैं अपने अंगले प्रश्न की वह प्रस्न्य नंबर तीन कि सर लगा दीए देखिए पर नमबर तीन जब तक पढ़िए यह चोटा सा टॉपिक है दोस्तों लेकिन कुश्चन आते हैं आज सा वीडियो करीब 20-25 मिनट का ही जाएगा देखिए यह दिनीचे देखिए विवस्था में इसे एक घन बनाया जाए तो तीन दोस्तों तीन बिंदू के बिंद वाला फलक आएगा देखिए बहुत अच्छे तरीके से देखिएगा यहां पर कुछ इस तरह का दोस्तों दिया हुआ है फलक देखिए देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है तीन बिंदू बने हुए है यहाँ पे एक बिंदू है यहाँ पे कितने बिंदू है दोस्तों यहाँ पे आप बोलोगे सर छे बिंदू है यहाँ पे चार बिंदू है यहाँ पे दो बिंदू है और यहाँ पे पांच बिंदू है अब आप क्या बताओगे दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से आपको बताने हैं देखिए हमेशा आप देखेंगे कि इन में से आपको कैसे सॉल्व करना है तो देखिए हमेशा करीब निकटवर्ती नहीं होंगे तो आप बोलोगे कि सर इसका छे का पांच होगा दो का एक होगा और ये वाले का ये होगा देखें पास में कभी नहीं होना चाहिए तो आप बोलोगे क्या पूछा दोस्तों तीन बिंदू बाले के विप्रीद तीन बिंदू बाले के विप्रीद क्या होगा आप बोलोगे option number A is correct answer option number 3 विंदू बाले की विप्रित क्या होगा sorry 3 विंदू बाले की विप्रित क्या है 4 क्या option में है option number B is correct answer देखे 3 विंदू बाले के सामने counts होगा आपको देखना है बस 2 कभी पास पास नहीं होगे अगर आप यहां ले ले लेते 3 3 कॉलम बाला को ले लेते और 6 कॉलम बाले को यहां से अगर आप सोच रहे होगे कि हम इन दोनों को ले लेते तो आप इन दोनों को भी ले सकते थे और इसको भी ले सकते थे और यहां से इसको भी ले सकते थे पस आपको देखना है कि यह आपस में मिले नहीं चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्ण की और तो देखिए प्रश्ण नंबर चार बहुत इच्छा प्रश्ण है दोस्तों आपके सामने प्रश्ण नंबर चार प्रशन नमबर चार में देखिए बहुत इच्छा प्रशन है दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा बना हुआ है हराओ हराओ कि एड़ी इब सी फ तो आप बोलों कि डी के भी प्रीट होगा बी एक भी प्रीट होगा और ऑइक परीजिट होगा एक, प्रस्टमे क्या पूँचा दोस्तों, प्रस्टमें है पूचा है, एक काहन से सामने कौन सा अच्छार होगा, kब क्या क्या सामने ए देखिए, एकर प्रसान एंक दोस्तों, ऑप्स सन में आपको मैं question दे दूँगा PDF में टेलिग्राम में तो आप इसको हचा करके डाउनलोड कर देजीगा प्रश्ण नमबर पांस में देखिए बहुत एच्छा प्रश्ण दोस्तों इसमें देखिए नीचे दिये गए प्रश्ण में प्रश्ण आकरती को मोड़कर कौन सा पांसा घ एसे करने वाले हैं आप बस एक को समझ लेंगे तो आप logic समझ जाएंगे बहुत अच्छे तरीके से देखिएगा A, B, E, F, C और D ठीक है आपके सामने चार option दिये हुए हैं दोस्तों चार पांसे दिये हुए हैं देखिए एक बहुत अच्छे तरीके से आपके सामने कुछ ऐसे चार पांसे दिये हुए हैं यह दोस्तों आपका A, यह है B, फिर C और D आपके सामने चार आपसन दिये हुए हैं दोस्तों यहां पे है F, यहां पे है E, यहां पे है B उसके बाद F, D और E आँगे देखिए E, C, B आँगे देखिए D, A, E अब देखिए प्रस्ण को इसे solve कैसे करना है तो आप देखोगे हमेशा B के सामने क्या होने वाला है F, B के विप्रित हमेशा F आने वाला है, मतलब अगर B दिखेगा तो F नहीं देखना चाहिए आँगे देखिए E के विप्रित क्या होने वाला है, E के विप्रित C होने वाला है मतलब अगर E देखेगा जहाँ पे वहाँ पे C नहीं देखेगा अगर C देखेगा तो E नहीं देखेगा आगे देखे A के विप्रीत क्या होने वाला है A के विप्रीत D होने वाला है अगर D देखेगा तो A नहीं देखेगा और A देखेगा तो D नहीं देखेगा तो आप देखोगे, इस प्रश्ण में बहुत अच्छे तरह के समझेगा B के विप्रीत क्या होने वाला है, आप देखोगे B के विप्रीत F होने वाला है आगे देखे E के विप्रीत क्या होने वाला है, आगे देखे A के विप्रीत क्या होने वाला है बोलोक सर A के विपरीत D होने वाला है मतलब अगर किसी कॉलम में B है तो वहाँ पे F नहीं देखेगा अगर E है तो C नहीं देखेगा अगर A है तो D नहीं देखेगा यह चीज आपको याद रखनी है तो अब इसी तरह आपको चेक करना है देखेगे F यहाँ पे F है मतलब B नहीं होना चाहिए तो B भी है देखिए क्योंकि यह तो विपरीत है तो जब विपरीत है तो F के पीछे हों का मतलब B नहीं देखना चाहिए तो देखेगे अगर यहाँ पे F है तो B नहीं होना चाहिए लेकिन B है इसलिए यह गलत हो जाएगा दूसरा option चेक करिए अगर F है तो B नहीं होना चाहिए तो ठीक है B नहीं है आगे देखिए E है मतलब E है तो C नहीं होना चाहिए E है तो C नहीं होना चाहिए बिलकुल नहीं है अब आगे देखिए A है D है तो A नहीं होना चाहिए मतलब यहाँ पर यह है सही है इसको भी चेकल लीजे अगर E है E है तो C नहीं होना चाहिए E और C दोनों है अगर E है तो C यहाँ पर नहीं होना चाहिए तो यह भी गलत हो गया इसमें देखिए अगर D है तो A यहाँ पे नहीं होना चाहिए क्योंकि D तो A के विप्रीत है इसलिए यह नहीं होगा समझ गए बात को अच्छे समझेगा क्योंकि हमेशा देखिए विप्रीत अंक हमें नहीं देखते हैं अगर B दीखेगा तो F नहीं दीखेगा क्योंकि B F के विप्रीट है देखिए B F के विप्रीट है इसी तरह अगर C दीखेगा हमें E दीखेगा तो C नहीं दीखेगा क्योंकि यह दोनों एक दूसरे के विप्रीट है इसी तरह देखिए अगर A है तो D नहीं दीखेगा D है तो A नहीं दिखेगा, यहां पर हमने कैसे गलत किया देखी, F है उपर, मतलब F के भी प्रीट क्या है B, तो B F के पीछे होगा, पीछे होगा ना, तो कैसे आंगे दिखेगा, इसलिए यहां तो गलत हो जाएगा, यहां पासा नहीं बनेगा, दूसरे देखेगे, F है यहां पर, तो F के भी प्रीट क्या है B, तो B नहीं दिखने है जाहे, तो देखेगे, यहां पर नहीं दिख रहा, आगे देखे, E है, तो E के भी प्रीट क्या है, C है, तो C इसमें नहीं होना चाहिए, लेकिन C है इसलिए यह पासा नहीं बन सकता आगे देखिए D के भी प्रीत A है मतलब यहाँ पर D है तो इसमें A नहीं होना चाहिए फिर लेकिन A हो गया है इसलिए यह गलत है आप देखिए एक प्रशन और देखेंगे तो आपको चीजें समझ में आ जाएगी देखिए प्रशने नमबर 6 देखिए यहाँ पर भी एक पासा बना हुआ है आपका देखिए यहाँ पर लिखा हुए पांच यहाँ पर लिखा हुए चार फिर लिखे हुए दोस्तों एक फिर दो यहाँ पर च्छे और यहाँ पर तीन यहाँ पर भी अंखम मिटा लेते हैं और आपके सामने चार पांस है दी हैं दोस्तों यहाँ पे तीन है यहाँ पे एक है यहाँ पे च्छे है उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे एक है यहाँ पे पांच है और यहाँ पे तीन है आंगे देखिए यहाँ पे दो है यहाँ पे चार है और यहाँ पे च्छे है यहां पे तीन है चार है और फिर एक है आप से पूचा है दोस्तों नीचे देगे प्रस्ट में अकरतिकों मोड़कर कौन सा घन बनाया जा सकता है तो देखिए दोस्तों चार के विप्रीत क्या होगा जैसा कि हमने सीखा चार के विप्रीत दो होगा एक के विप्रीत क्या होगा आप बोलोग सर एक के विप्रीत 6 होगा पांच के विप्रीत क्या होगा आप बोलोग सर पांच के विप्रीत 3 होगा विप्रीत का मतलब क्या होता है अगर यह 6 जहां पर दीखेगा वहां पर 2 नहीं चार दिखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें तो आप देखे यहां पर दोस्तों तीन है तो तीन के विप्रीत जो अंक है वो इसमें नहीं होना चाहिए तो तीन के विप्रीत क्या है पांच क्या पांच इसमें बिल्कुल नहीं है आगे देखे दोस्तों यहां पर दूसरा अंक है एक अब एक के विप्रीत जो है वो यहां लेंगे देखिए अब यहाँ पिcessors भी favors चंङा है तो अğरण मैं नहीं होना चाहिए दोस्तों कि चौज इसमें बिल्कुल नहीं निए बनाया जा सकता आंगे देखिए दोस्तों 2 है दो के भिपरीत वाला औंक यहां पे नहीं होना चाहिए तो 2 कें भिपरीत वाला वाला शार इसके है क्या दूसरा शारura वाला व्याइस में नहीं होना चाहिए questa चार के भी प्रीत क्या है दो क्या दो इसमें है बिलकुल नहीं है दोस्तों बिलकुल नहीं है आंगे देखे अगला के एक एक के भी प्रीत क्या है दोस्तों च्छै है तो च्छै इसमें नहीं होना चाहिए तो क्या च्छै इसमें है नहीं है बिलकुल नहीं है मतलब कि यह सही answer है यह सही answer है मतलब इसके सहायता से ये वाला पांसा बनाया जा सकता है ये वाला पांसा बनाया जा सकता है मांकि ये वाले नहीं बनाया जा सकते हैं clear है चलिए आप चलते हम अपने अंगले प्रश्न की योड तो प्रश्न नूमबर साथ. देख़ें प्रश्ण नंबर साथ, आपके सामने आ गया होगा. प्रश्ण नंबर साथ नीचे दिये गए प्रष्ण में प्रष्ण अकरत क्यों मोड कर कौन सा पांसा बनाया जा सकता है प्रश्नि नमबर साथ दोस्तों देखिए आपके सामने टी के यू देखे टी के ओ यू एम दिया हुआ है दोस्तों आपके सामने आपको बताना है पहला दोस्तों देखिए यहाँ पे दोस्तों एल फिर है के फिर है O M ये चार कॉलम हैं आपके सामने आपको comment box में जा करके comment करना है इसका answer इधर क्या है दोस्तों तो आप देखो यहाँ पे क्या है आप बोलोगे sir यहाँ पे T है कुछ इस तरह है यहाँ पे क्या है आप बोलोगे sir यहाँ पे कुछ U है इस तरह है अब आपको comment box में जा करके comment करना है दोस्तों की कौन सा इसमें नहीं बनाया जा सकता है चलिवे प्रश्ण no. 7 आपको comment box में जा करके comment करना है A, B, C, D कौन सा सही answer होने वाला है आगे देखिए प्रश्ण no. 8 प्रशन नंबर आठ दोस्तो बहुत। इच्छा प्रशन दोस्तों इसमें थोड़ा सा चेंजस किया है। अब आप अगर समझ चुके हो, तो आप देखते हैं कितने अच्छे तर utilities समझ चुकिए इन दो प्रश्णों को आपको comment box में जा करके comment करना है प्रश्ण number 8 को देखिए यहां पर अंतर क्या दोस्तों यहां पर यह नहीं बनाया जा सकता मतलब नीचे दिये गए प्रश्ण में प्रश्ण आक्रति को मोड़ कर कौन सा घं नहीं बनाया जा सकता है यहां पर नहीं बनाया जा सकता है तो जैसा भी कर रहे थे उसके आपको करना है प्रश्ण number 7 और 8 आपको जा करके comment करना है तो यहां से आपका पासा हो गया complete यहां से रेजिनिंग special में पासा का पार्ट भी होता है complete अब हम अपने next structure में पढ़ने वाले हैं दोस्तों घड़ी के बारे में जियां दोस्तों क्लॉक के बारे में हम पढ़ने वाले हैं तो आपको हमारा यह पढ़ाया अगर पसंद आया तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को सेर करिए और हाँ दोस्तों इसी तरह मन लगा करके पढ़ाई करते रहिए एक दिन जरूर आप कामयाब होगे क्योंकि हमारे मेनत कभी वेर्थ नहीं जाती है तो चलिए हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर पे नेक्स्ट कॉंसेप्ट के साथ तब तक के लिए खुस रहिए मस रहिए अपना और अपने माता पिता का नाम रोसन करिए जैहिंद जैभारत